गुड मॉर्निंग, नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से शिवप्रिया झा सर के साथ यूपीएससी अड्डा चैनल पर। तो आइए जरा आज की क्लास की शुरुआत किया जाए, जो इतिहास के प्रश्न है उसको किया जाए और सभी लोग एक बार ट्राई करेंगे लाइक शेयर कर देने के बच्चों, और बढ़िए जरा सेशन की ओर। तो देखिए सेशन पर बढ़ने से पहले आप बच्चों को बता दें कि भाई आपके लिए हिंदी माध्यम का भी आपका मैगजीन जो है वो आ रहा है, इसके लिए आपको ऐप को डाउनलोड कर लेना और काफी सारी चीजें इससे रिलेटेड आपको मिलती हैं। इसके बाद सर आपका निश्चय, अभिमान या संकल्प। निश्चय आपका एमपी पीसीएस के लिए, अभिमान आपका हरियाणा पीसीएस के लिए, संकल्प आपका यूपी पीसीएस के लिए। एग्जाम को फोकस रखते हुए ये अभी आपका शुरू होने आ, शुरू होने क्या शुरू हो चुका है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं बच्चे। और वही सेम आपका कोड क्या है वाई टू सिक्सटी के साथ और महापैक के साथ ये और भी इजीली आपको और भी मेंस से लेवल से भी चीजें आपको मिल जाती हैं। चलिए सर क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। अब प्रथम मानव जीवाश्म भारत के किस नदी घाटी पर प्राप्त हुआ? बिल्कुल पीयूष साहब, रूबिया जी, सुमन, मेघा, अंजलि, प्रशांत, स्मिता जी, स्वर्णिमा, नितिन, अनन्या, ब्रजेश और सभी सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। चलिए बढ़िए लाइक शेयर के साथ बच्चों और आंसर को ट्राई करिए करने की। विदुषी जी गुड मॉर्निंग। चलिए बढ़ें, बताइए क्या होना चाहिए आंसर सर। नितिन गुप्ता जी बहुत बढ़िया, नदीम बिल्कुल सही है भाई, गुड। और सभी लोग ट्राई करिए आंसर बताने की। हम्म यस बिल्कुल बिल्कुल सही, सी सी सी। आप सब जानते हैं नर्मदा, नर्मदा घाटी है ना, घाटी है बच्चों ये नर्मदा घाटी पर आपका प्रथम मानव जीवाश्म को ढूंढा गया है ना, सो that is Narmada, बिल्कुल सही सर। सभी लोग आगे बढ़कर लाइक वाइक शेयर करके आंसर करिएगा बच्चों। भारत में पहले साम्राज्य की स्थापना किस शासक के द्वारा किया गया? किसने भारत में पहले साम्राज्य की स्थापना किया था बच्चे बताएं जल्दी जल्दी से भाई, है ना। Yes okay Jayanti ji good morning, answer करिए बच्चे फटाफट से सभी लोग। यस नदीम ओके, चंद्रगुप्त मौर्य बिल्कुल बिल्कुल पूरे समाज की जो भारत स्तर पर स्थापना किए थे that was Chandragupta Maurya. Option number A is correct answer. Next question, Buddha की, ये बुद्ध है बच्चे ठीक है ना, बुद्ध की प्राचीन प्रतिमा किस शैली में प्राप्त हुई है, है ना? पांचाल शैली, मथुरा शैली, मौर्य शैली, गुप्त शैली या फिर आपका आ, ये मथुरा शैली है, ठीक है। मौर्य शैली आपको बता दे रहे हैं, गुप्त शैली बताएं। यस, तीस लोग लाइव है बच्चों, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़िएगा। बत्तीस तक पहुंची गाड़ी भाई, थोड़ा लाइक वाइक कम है भाई, पच्चीस लाइक है सिर्फ, आगे बढ़ाए। निशा चौधरी गुड मॉर्निंग। और <clears throat> चलिए जागृति जी, ओके, रूबिया जी। चलिए बच्चों आंसर की ओर बढ़ा जाए। आप सभी को बता दें कि क्या है correct answer sir. Correct answer है, आप सबको पता है, yes Anjali good well done. Nisha Chaudhary हम्म बताए थे कि ये करेक्ट आंसर इसका क्या है भाई, ठीक, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। अब देखिए इसमें क्या है करेक्ट आंसर, <clears throat> Gupta शैली आप लोग बता रहे हैं, ठीक है, ओके। तो गुप्ता शैली नहीं है, ध्यान रखिएगा, दो शैली आपको ध्यान रखना है। एक है गांधार, ध्यान से सुनना, गांधार, ओके। और यदि ये ऑप्शन में नहीं है, पहले तो वैसे गांधार है, ठीक है, गांधार है, लेकिन यदि गांधार नहीं है ऑप्शन में तो फिर आपको क्या करना है, तो फिर आपको मथुरा शैली करना है। अदरवाइज इस क्वेश्चन का आपको बता दें गांधार शैली इज द करेक्ट आंसर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ओके। यस, गांधार शैली इसका, बस बाई चांस में यहां पंचार यह लिखा गया है, इसका गांधार टाइपिंग की मिस्टेक है थोड़ी। किस अभिलेख में कलिंग विजय का वर्णन है सर, ठीक है, क्वेश्चन है आपका, किस अभिलेख में कलिंग विजय का वर्णन है। थोड़ा यार थोड़ा सा ध्यान रखना है आप सबको, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखना है। जब आपको जो कॉन्सेप्ट बताया गया है, कल या परसों ही हमने ये बताया था कि भाई गांधार शैली में पहला था, बट उसके बाद क्योंकि क्वेश्चन में गांधार शैली की जगह पांचार शैली लिख दिया था बाई चांस प्रिंटिंग में, तो आपको उससे मतलब ही नहीं, आपको उस केस में नन ऑफ द अबव पे नहीं जाना है, उसके बाद कौन सा उसको देखना है, ठीक है। यही नन ऑफ द अबव का मेन खेल करने वाला है बच्चे। चलिए बढ़िया आंसर करिए जरा। Yes Shivani ji good morning, बिल्कुल। चलिए सर छत्तीस अड़तीस लोग लाइव हुए हैं, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ेंगे बच्चों। बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कलिंग विजय का? नदीम बताओ, कलिंग विजय का वर्णन किसमें किया गया है? देखें क्या बता रहे हैं नदीम। देखिए करेक्ट आंसर है सर आपका none of the above, none of the above, ठीक है। और इसका लॉजिक क्या है आप सभी को पता है, नहीं जूनागढ़ नहीं है रूबिया जी, आ, हम्म, इसीलिए रेगुलर हर एक क्लास को यदि आप अटेंड करेंगे तो आपको पता रहेगा कि जूनागढ़ नहीं है, क्योंकि ये बताया था कल या परसों में ही, ठीक है। तो ध्यान रखिए करेक्ट आंसर क्या है, आप सबको पता है कि थर्टींथ रॉक एडिक्ट में ये बताया गया है, तो इसलिए ये वाला क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपका उपरोक्त में से कोई नहीं जाएगा। चलिए सन पंद्रह सौ पैंसठ में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध, खानवा का युद्ध, तालीकोटा युद्ध या उपरोक्त में से कोई नहीं? बच्चों बताएं। चालीस लोग लाइव है बच्चों, लाइक शेयर के साथ आंसर को बढ़ाइएगा। दीपिका जी गुड मॉर्निंग, ठीक है, फटाफट से आंसर करिए बच्चों। हम्म, प्रशांत ओके, नितिन, निशा, स्वर्णिमा ओके, दुर्गेश चौरसिया जी, संयुक्ता जी, अंजलि, ठीक है, सभी लोग डी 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 लगा रहे, बिल्कुल सही है सर। तालिकोटा का युद्ध जो है पंद्रह सौ पैंसठ में, यह आपको ध्यान रखना है। बाकी पानीपत का प्रथम युद्ध आप सब जानते हैं कि भाई पंद्रह सौ छब्बीस में किया गया था, है ना। पानीपत का द्वितीय युद्ध आप जानते हैं अकबर के टाइम पर किया गया था, यानी पंद्रह सौ छप्पन में खानवा का युद्ध आप काफी प्रचलित है। सल्तनत काल में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की प्रारंभ, है ना, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बच्चों, ये कई बार आपको बताया गया। बिलीव करिए ये सब के सब प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है। मतलब देखिए जितने भी क्वेश्चन बनाए गए थे, यानी इनको यदि आप सीधी बात है इनको अच्छे से कर पा रहे हैं तो आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है। यस I S boy भाई गुड मॉर्निंग। चलिए पवन जी नमस्कार, गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। आंसर करिए बच्चों, चौवालीस लोग लाइव हुए हैं, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़िएगा। अनन्या जी ओके, ठीक है, नितिन ठीक है, रूबिया सुल्ताना जी ठीक है, option A option A option A है ना। तो बिल्कुल बच्चे आपका अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा आपका पीडीएस सिस्टम की शुरुआत किया गया था, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं सर। अगला, भारत रत्न प्रथम प्राप्त करने वाले, अरे टाइपिंग बहुत गड़बड़ कर दिया। भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले भारतीय, पहले भारतीय अपने जो है वो कौन है बताएं। हम्म Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru, Lal Bahadur Shastri, S Radhakrishnan. Try to answer. Kumar साहब नमस्कार, और लाइक शेयर करते रहिए। हमारे श्री कृष्ण जी भी कह रहे हैं लाइक शेयर लाइक शेयर, बिल्कुल भाई लाइक शेयर करते रहिए बच्चों। हम्म दुर्गेश चौरसिया जी ओके, नदीम कहाँ हो गया? ई ऑप्शन कैसे आ गया भाई? हाँ ध्यान रखिए। हम्म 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 ठीक है ठीक है, सभी का आंसर चाहिए, बिल्कुल सही है। ई ई ई ई ई चौवालीस में से कुछ लोगों का आंसर अलग भी आ रहा है क्या? No, E is the correct answer है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? सर द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे बताएंगे? हम्म द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष पैंतालीस लोग लाइव है बच्चों, लाइक शेयर के साथ आंसर करिएगा जल्दी जल्दी से बच्चे। अबुल कलाम आजाद, जाकिर हुसैन, ठीक है, कौन बताएं? अनन्या, ओके। देखिए इसमें थोड़ा लॉजिक लगा के आप आंसर करेंगे। Yes Anjali good, Nadeem good, Megha ji good. चलिए आंसर को देखा जाए लॉजिक लगा के कैसे। देखिए सर अबुल कलाम आजाद आप सब जानते हैं 1923 के अध्यक्ष थे, है ना, 1923 के थे। जाकिर हुसैन तो ऑब्वियस है, ये स्वतंत्रता के बाद वाले पार्ट में आप इनका नाम ज्यादा जानते हैं। बदरुद्दीन तैयब जी अठारह सौ पचासी में ये था, छियासी में वो थे, सतासी, अठारह सौ सतासी वाले अध्यक्ष थे, है ना। तो भैया बचे कौन आपके? ठीक, Mohammad Sayani is the correct answer. ठीक, चलिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है। हम्म यस यस नितिन बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पर आइए। सन 1902 में लॉर्ड कर्जन ने दो भारतीय सदस्यों को सम्मिलित करते हुए एक विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया। वे दो कौन थे? वे दो कौन थे, है ना? ठीक है, अरे हाँ वो नदीम वो समझ ही रहे हो ना, थोड़ा बहुत प्रिंटिंग को इग्नोर थोड़ा करेंगे, कॉन्सेप्ट पे जाएंगे। बाल गंगाधर तिलक, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, रास बिहारी बोस, है ना। ये रास बिहारी बोस नहीं है, अब आज मुझे थोड़ा सा इनको टाइपिस्ट महोदय को, खैर रास बिहारी बोस नहीं है बच्चे, रास बिहारी है ना बोस है। ठीक, अगला हुसैन बिलग्रामी और सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ठीक है, अगला है हुसैन बिलग्रामी और न्यायमूर्ति गुलदास बर्नी। बताइए क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर? बिल्कुल भाई बिल्कुल सही है। चलिए ओके, आंसर पर बढ़ा जाए सर, आंसर को देखा जाए। Yes, option number D is correct answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आइए। अगला क्वेश्चन क्या है? पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने किया था? ठीक है, ओके, पूना सार्वजनिक सभा अठारह सौ अट्ठावन में महादेव गोविंद रानाडे, 1870 में महादेव गोविंद रानाडे, 1870 में पंडित रामबाई रानाडे, 1870 में सुरेंद्रनाथ बनर्जी। बताइएगा। चलिए सर छियालीस सैंतालीस लोग लाइव हैं, आगे बढ़कर आंसर वांसर करते हुए लाइक शेयर यार करते रहिएगा बच्चों, जल्दी जल्दी से जरा। हम्म बिल्कुल निशा रूबिया जी ओके, सभी लोग गुड, बहुत बढ़िया। चलिए सर आंसर की ओर जाना जाए कि सर क्या है आंसर, तो आप सब जानते हैं 1870 में गोविंद, है ना, option number B B B सभी बच्चों का यस गुड। 50 लोग लाइव है भाई अभी, लेकिन लाइक हमें सिर्फ दिख रहा है 34। थोड़ा सा थोड़ा सा आप क्या करेंगे, लाइक वाइक को बड़ा डालेंगे, है ना। चलिए, दीन इलाही किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? दीन इलाही किसने शुरू किया था बच्चों बताएं? बाबर, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां, उपरोक्त में से कोई नहीं।
बताएं बच्चों बताएं। बहुत बढ़िया अनुज साहब, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताओ भाई। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। आप सब जानते हैं दीन इलाही किसने किया था, अकबर ने किया था, है ना। तो इसलिए यहां पर ऑप्शन क्या जाएगा सर, आपका ऑप्शन जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। So option number E is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन, अष्टप्रधान मंत्री परिषद किसके राज्य प्रबंधन में सहायता करती है? मतलब अष्टप्रधान जो है मंत्री परिषद किससे जुड़ा हुआ था सर? बाबर, अकबर, औरंगजेब, शिवाजी या फिर आपका नन ऑफ the above? बताइएगा जल्दी जल्दी से बच्चे। शिवानी सिंह जी बहुत बढ़िया। अब इसका बताओ। हम्म, निधि शुक्ला जी गुड, ठीक है यार। तिरपन लोग लाइव और लाइक अभी सिर्फ थर्टी सिक्स। हाँ फटाफट पचास से तो ज्यादा हो ही जाना चाहिए कम से कम लाइक ना, है ना। ट्राई तो करिए आप लोग, आप लोग ट्राई करें तो क्या ना हो जाए। ध्यान रखिए सर, शिवाजी आ, को जब कोरोनेट किया गया था सत्रह सौ चौहत्तर में, सोलह सौ चौहत्तर में, इसके बाद सोलह सौ चौहत्तर में अंग्रेजी वालों के लिए, उसके बाद इन्होंने अष्टप्रधान और उसमें से सबसे मुख्य जो थे वो थे आपके पेशवा। ये सब क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन सर, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Who was the first governor general of India? Lord Mayo, Lord Lord Nihon, Lord Canning, Lord Pumphrey, none of the above, more than one. बताएं। चलिए गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। अच्छा पिछले में अकबर ऑप्शन में दे रखा था क्या? अकबर दिखने में आ ही नहीं रहा था ना। अच्छा अकबर, अच्छा ये नहीं, इससे पिछले में बच्चे अकबर नहीं है ऑप्शन में ना, ठीक है ओके। कोई कह रहा था अकबर। चलिए अब इस क्वेश्चन को बताइए। हम्म, तान्या, अनुज कहे सर आज बहुत सारे ऑप्शन आपके सी वाले दिए हैं सर। हाँ भाई, ई वाले इसीलिए दिए हैं। हम्म चलिए ओके, तो आंसर पर बढ़ा जाए। और क्या है सर, आप सब जानते हैं पहला governor general, first governor general क्या था भाई? तो आप सभी को बता दें, आप सब जानते हैं sir first governor general of India जो थे आपके विलियम बेंटिक थे, और विलियम बेंटिक ऑप्शन में नहीं है, इसलिए none of the above more than one is correct answer. अगला, भारत में ब्रिटिश राज्य का संस्थापक कौन था? ब्रिटिश राज्य का संस्थापक पूछा गया है बच्चों, है ना। ओके, तो ध्यान रखिए, ब्रिटिश राज्य का संस्थापक Sleeman, Lord Minto, Lord Clive, Lord Mayo, उपरोक्त में से कोई नहीं, मोर देन वन। भाई पचपन सत्तावन लोग लाइव है बच्चों, लाइक वाइक एक बार बढ़ा डालिए भाई, है ना। चलिए ठीक है, ओके, बिल्कुल सही, Clive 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 Clive, बहुत बढ़िया बच्चे, गुड। आप सब जानते हैं क्लाइव के द्वारा बहुत चतुराई से सत्रह सौ सत्तावन के युद्ध में आपका जो बैटल ऑफ प्लासी वाला पार्ट है उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सर्वप्रथम, है ना, कहां से शुरू हुई थी, ठीक है। तो आप क्वेश्चन को इस तरह से पढ़ेंगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम प्रारंभ हुई कहां से, ठीक है। लखनऊ, इलाहाबाद, फ्रांसीसी, Meerut, none of the above, more than one, बताइएगा। हाँ, साठ लोग लाइव है बच्चों, लेकिन लाइक अभी सिर्फ इकतालीस है। थोड़ा यार लाइक वाइक पांच सेकंड का टाइम लगता है आप लोगों का, लगाइए और बढ़ाइए जरा भाई। देखा जाए सर कि क्या है, यस नदीम बिल्कुल सही है, मेरठ मेरठ मेरठ, जिनका भी आंसर आ रहा है सर बिल्कुल सही, मेरठ दस मई, है ना। अच्छा ये बताएं, मेरठ दस मई तो आपने सही बताया, अब ये भी बताओ, आ, जैसे आप सब जानते हैं मंगल पांडे, है ना, कौन से टीम के हिस्सा थे, तो ऐसे मेरठ में जो पहली बार दस मई आ, को शुरू किया गया उसमें किस, किस बटालियन के द्वारा पहली शुरुआत की गई थी, ये बताइएगा। मेरठ में पवन कुमार कह रहे मेरठ में मंगल पांडे नहीं भाई, मेरठ में मंगल पांडे थे ही नहीं पहले, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। दस मई को बच्चे हमने पूछा किस बटालियन के द्वारा पहली शुरुआत किया गया है, यदि आप बताएंगे तो बहुत बढ़िया। आगे बढ़ने से पहले जब तक आप कमेंट करेंगे आपको बता दें चाणक्य का फोर्थ बैच शुरू हो चुका है सर, और ये जो बैच है सुपर डुपर बैच आपका चल रहा है और इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं सर, क्या वाई कोड वाई टू सिक्सटी के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? हम्म नदीम मंगल पांडे थर्टी फोर्थ बटालियन, भैया वो बहुत पहले ही कर गए थे विद्रोह। मैं पूछ रहा हूं दस मई को जो शुरू किया था वो किसने किया था? आ, कई बच्चे लिख रहे हैं और कई बच्चे बहुत गड़बड़ कर रहे हैं। चलो इस क्वेश्चन का आंसर करो यार, एकदम चार पांच दिन रह गए और तुम लोग ऐसा करोगे क्या? चलिए इसका आंसर बताइए। निशा चौधरी, ठीक है, ओके, तो बिल्कुल सही, मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था सर? तो आपको ध्यान रखना है बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा। तो यहां पर बिरसा दे रखा है तो आप समझ रहे हैं Birsa Munda is the correct answer sir. ठीक है, option number B, yes Harshita good और सभी लोग। अगले क्वेश्चन पर आइए, आर्य समाज की स्थापना किसने किया? और नदीम ये बता दें, ये पिछले साल का ही क्वेश्चन है, तो ये मत समझना कि क्वेश्चन बहुत टफ आते हैं, क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं, ठीक है। हम्म, अच्छा अच्छा, नदीम का है सर बिरसा को विरसा दिया है भाई, वो हिंदी में लिखा गया, काहे टेंशन ले रहे हो, अब तुम लिख लो, हाँ वो आंसर कर लो। रनाडे, दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद या फिर नन ऑफ the बताएं। चलिए ठीक है, ओके, खुशी जी ओके, ठीक है, हर्ष ठीक है, नितिन, हर्षिता, स्वर्णिमा, हम्म, दयानंद सरस्वती, रूबिया जी, शिवानी जी, विवेकानंद नहीं है शिवानी जी, दयानंद सरस्वती 1875 में किए थे ना, ऐसे याद रखा करिए बच्चों, कई बार ये बताया हमने। एडी, आर्य समाज दयानंद सरस्वती, आर्य समाज दयानंद सरस्वती, ठीक है। अगला, हाँ तो क्वेश्चन है सर 1885 में, आज तो टाइपिंग वाले पार्ट को हमें भी खुद देखना पड़ रहा है, उसके बाद आपको बता रहे हैं। 1887 में, ठीक है, W C Banerjee, W C Banerjee द्वारा इंगित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्न उद्देश्य में से कौन सा नहीं था? सर कौन सा नहीं था उद्देश्य, यह आपको बताना है, ठीक है, ओके। और देश के हितों है ना की रक्षा करने के लिए भारतीयों के बीच संपर्क और मित्रता, देशवासियों के बीच जाति, संप्रदाय और प्रति पक्षपातों की भावना से दूर करके उसमें राष्ट्रीयता और विचित्र वर्ग बताएंगे बच्चों, ट्राई टू आंसर इट. हम्म, चलिए सर ट्राई करिए। इस क्वेश्चन को देखकर घबराना नहीं है क्योंकि विपुल का आंसर एकदम सही आ चुका है। बहुत छोटा छोटा लिखा है सर रूबिया जी, वो कुल तुम सेवैयां बहुत ज्यादा खा ली होगे, तुम्हारी आंख नहीं खुल रही होगी आज, है ना। करेक्ट आंसर क्या है भाई? करेक्ट आंसर है इनमें से दो तीन ऑप्शन है जो कि आपके कांग्रेस का मुख्य विचार था, तो इसलिए आपका none of the more than one is correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन पर। 1906 में लंदन में अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? विनायक दामोदर सावरकर, श्यामजी कृष्ण वर्मा, सोहन सिंह या पीएन कपट। हम्म, ठीक है शिवानी, ये क्वेश्चन तो अच्छा खासा बड़ा बड़ा है, अब बताओ।
हम्म, नदीम ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। सो करेक्ट आंसर क्या है भाई? बिल्कुल ए ए ए ए ए, ठीक है। तो Vinayak Damodar Savarkar is correct answer. देखिए एक्चुअली ये बनाया गया था 1904 में शुरुआती दौर में, लेकिन बाद में चलकर इसको लंदन में भी लेकर गए और V D Savarkar is correct answer, ठीक है ना। अगले पार्ट पर, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान आजाद दस्ता का गठन किसके द्वारा किया गया है ना? राम मनोहर लोहिया, ठीक है, मोनाते, चीतू पांडे, जयप्रकाश नारायण, उपरोक्त में से कोई नहीं। बहुत गजब आज टाइपिंग कर रही है। चलिए बताएं बच्चों आंसर। अनन्या ठीक है, निकिता ठीक है, संयुक्ता जी ओके, नदीम, हम्म <laughs> नदीम आंसर करो जल्दी जल्दी जरा ध्यान रखिए। तो आप सभी को बता दें कि sir Jayaprakash Narayan is correct answer है ना, जयप्रकाश नारायण करेक्ट आंसर है, ठीक है। आजाद दस्ता बनाया था बच्चों और इसका मुख्यालय जो था वो नेपाल में था, ये सब आपको ध्यान रखना है। और दूसरा आ, कई जगहों पर इसी, इसी 1942 के दौरान ही पैरेलल गवर्नमेंट की शुरुआत कर दी गई थी, है ना। पैरेलल गवर्नमेंट कहां कहां किया गया था पैरेलल गवर्नमेंट की शुरुआत, ये आप बता सकते हैं क्या कमेंट में, जल्दी से बताइएगा। जब तक आप बताएंगे आपके लिए अगला क्वेश्चन। मुस्लिम लीग ने अपना वार्षिक अधिवेशन नियमित रूप से आरंभ किया कब से सर? 1916, 1919, 1919, 1925 और फिर ई ऑप्शन है sir none of the above more than one, none of above है ना, more than one, none of above more than one और 1916, 1911। लो बताओ। ओके सांभवी ठीक है, संयुक्ता, नितिन ठीक है, मुकुल ठीक है भाई, हर्षिता जी ठीक, ओके, नितिन गुप्ता जी। चलिए आंसर की ओर बढ़ा जाए और करेक्ट आंसर क्या है सर? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होना चाहिए option number E, option number E बिल्कुल सही है। क्यों है सर? क्योंकि आप सब जानते हैं, आप सब जानते हैं कि पहले जो शुरुआत किया गया कंटिन्यूअस हर एक साल सेशन करने की, वो किया था 1907 से, 1907 से। 1916 में विपुल जो तुम बता रहे हो, 1916 में क्या हुआ था भाई सुनो, 1916 में पहली बार ना इसको ये कहा था कि कांग्रेस ने माना था कि मुस्लिम लीग एक ऑफिशियल पार्टी है, ठीक है। So that's why option will be option E. Next question, प्रथम चलो क्वेश्चन को हटाओ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय मुस्लिम, ये करा क्या गया है भाई? सन 1902 में लॉर्ड कर्जन ने दो भारतीयों को दिया था। ओके वेट यार, बताइए। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय मुस्लिम कांग्रेस के द्वितीय सम्मेलन में कितने मुस्लिम प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था, बताएं। दो, तैंतीस, तीस, इकतालीस, बताइए बच्चों, ट्राई टू आंसर। चलिए ठीक है, और उसको पता था ना कि आज लास्ट है पुलिस, इसीलिए <laughs> बहुत गड़बड़। खैर आंसर है भाई तैंतीस, ठीक है तैंतीस। अच्छा ये बता दें आपको कि इस इस इसमें चार सौ चौरासी लोग पार्टिसिपेट किए थे बच्चों, ठीक है, चार सौ चौरासी लोग पार्टिसिपेट किए थे और ध्यान रखिएगा उसमें से तैंतीस मुस्लिम डेलीगेट्स थे। अच्छा पहले पहला जो कांग्रेस का सेशन हुआ था, ये बताओ पहला जो कांग्रेस का सेशन हुआ था उसमें कुल कितने सदस्य थे भाई, बता सकते हैं? फर्स्ट कांग्रेस के सेशन में कुल कितने सदस्य थे, बताइए कमेंट में। चलिए कोई बात नहीं, यदि क्वेश्चन की कुछ ऐसा बाई चांस प्रिंटिंग में थोड़ा सा ऐसा हो रहा है तो आज टॉपिक को ही डिस्कस कर लेंगे ना, कोई टेंशन थोड़ी है। हम्म अरे चंपारण है बच्चों, ये चंपारण आंदोलन मुख्यतया किसके विरोध में था? ठीक है, चंपारण आंदोलन मुख्यतः किसके विरोध में था? ठीक है, और बिल्कुल ह्यूमन बीइंग होता है कोई भी, थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती है टाइपिंग की, ऐसा कोई टेंशन ना लेना। आप लोगों को परफेक्टली हम उसका बता ही दे रहे हैं कि चंपारण आंदोलन किस मुख्यतः किसके विरोध में था, बताएं। चलिए पहले सेशन में बहत्तर लोग थे और बिल्कुल सही है, दूसरे में चार सौ चौरासी, ठीक है। चलिए तो आंसर पर बढ़ा जाए और आंसर क्या है सर? बिल्कुल है नकदी फसल, नकदी फसल। अच्छा ये बताओ आ, वर्तमान में, क्योंकि ये चंपारण आप जानते हैं बिहार से जुड़ा हुआ है, वर्तमान में जो बिहार का आपका, बिहार का आपका मेन आपका कैश क्रॉप है, नकदी फसल है, कैश क्रॉप है, वो कौन सा है? मेन जो अभी कैश क्रॉप है वो कौन सा है, बताइएगा, ठीक है, जल्दी से बताएंगे भाई। और पिछले का आंसर आप लोग बिल्कुल सही बताए थे, बहत्तर लोग हैं, ठीक है, बहत्तर लोग थे, बहत्तर लोगों में से उनतालीस लोग एडवोकेट हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है बच्चों की पहले सेशन में बहत्तर लोग हैं, उनमें से कितने लोग एडवोकेट थे, तो ध्यान रखिएगा उनतालीस लोग उसमें से एडवोकेट थे, ठीक है।
आज के वक्त में यदि हम लोग कहें, आज के वक्त में जो बिहार का आपका कैश क्रॉप है वो कौन सा है सर? वो है आपका शुगर केन। अच्छा, यहीं पर एक क्वेश्चन और, यहीं पर एक क्वेश्चन और आपका कि क्या आप बता सकते हैं कि ये जो है अभी इसमें कैश क्रॉप में यानी कि शुगर केन में इंडिया में, इंडिया में बिहार का रैंक कौन सा है? इंडिया में बिहार का रैंक कौन सा है शुगर केन प्रोडक्शन में एट प्रेजेंट, ठीक है। और साथ साथ एक और क्वेश्चन को बता दीजिए, आप सब जानते हैं कि शुगर केन के प्रोडक्शन के लिए हमें क्या चाहिए सर? शुगर केन के प्रोडक्शन के लिए हमें चाहिए पानी की अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए। तो ये बताएं कैनल से, कैनल से ठीक है, इरिगेशन करने वाला, सिंचाई करने वाला कौन सा राज्य, वो कौन सा राज्य कह रहे हैं, कौन सा डिस्ट्रिक्ट बिहार का सबसे इंपॉर्टेंट है? मैक्सिमम कैनल से आपका, अ, सिंचाई कहां पर होती है बताइए। क्वेश्चन तो यहीं खड़े खड़े ही क्वेश्चन खड़े हो जाते, काहिल टेंशन लेना है ना। यस प्रशांत बिल्कुल सही, ध्यान रखिएगा। अ, शुगर केन प्रोडक्शन में बिहार का भी वर्तमान में जो रैंक है बच्चे वो कौन सा है? सिक्स्थ रैंक है, ठीक है, सिक्स्थ रैंक है। अब यदि बात करें कैनल की सर, तो कैनल में क्या है, कैनल में कौन सा आपका, अ, डिस्ट्रिक्ट प्रथम स्थान पे है ये बताएंगे। पिछले का सभी ने, अंशु जी सभी लोग बिल्कुल, हम्म, आईएएस बॉय कहे पटना, नहीं भाई पटना वटना नहीं है। अनन्या गुड, अंशु जी गुड, ध्यान रखिएगा करेक्ट आंसर है बच्चे आपका रोहतास, ठीक है। जीपीएस कहे हम तो सोचे कि सर ये वाई आंदोलन कब हो गया, ध्यान रखिए Rohtas is correct answer, Rohtas is correct answer, ठीक है। अच्छा ये साथ साथ यहां पर एक और पॉइंट बता दो कि, अ, बिहार में जब बिहार वाले पार्ट को देखे रहे तो बिहार में maximum density, maximum density forest की कहां पर है? फॉरेस्ट की मैक्सिमम डेंसिटी बताओ जल्दी जल्दी से, फॉरेस्ट की मैक्सिमम डेंसिटी कहां पर है, ठीक है। अच्छा साथ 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 एक क्वेश्चन और बताओ, लिटरेसी में, साक्षरता में सबसे सबसे कम है ना, लिस्ट लिटरेट यदि कहें तो लिस्ट लिटरेट, ठीक है, कौन सा है डिस्ट्रिक्ट बताइएगा जल्दी जल्दी से देखें। हम्म, नदीम कहे मैमूर, मैमूर मतलब तुम भी टाइपिंग मिस्टेक करोगे क्या भाई? <laughs> कैमूर है, कैमूर, ठीक है, कैमूर, ओके। अच्छा लिस्ट, अ, लिटरेट कौन सा है, लिस्ट लिटरेट कौन सा है, सबसे कम पढ़ा लिखा बताएं। बहुत बढ़िया निशा, अ, Nitin Gupta ji good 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 good. Hmm, IPS boy का सर यूपी वाला भी पढ़ाओगे क्या? बस दो चार दिन रुक जाओ आईपीएस बॉय, नौ तारीख से जो हमारी क्लास होगी ना वो यूपी के लिए होगी, ठीक है, काहेल टेंशन ले रहे हो, अभी तुम इनको सपोर्ट करो, उस टाइम वो तुम्हें सपोर्ट करेंगे, है ना, और ये सब के सब अगला यूपी पे कन्वर्ट होंगे, ठीक। खैर आप सभी को बता दें करेक्ट आंसर है सर, कोई और बताएगा क्या करेक्ट आंसर क्या है?
अभी तक बस एक नितिन गुप्ता जी का सही आंसर मिला है हमें, बाकी किसी का नहीं। और कोई बताओ भाई। शिवहर, शिवहर नहीं है बच्चे, शिवहर नहीं है, ठीक है। ये आपको शॉर्टकट सबसे पढ़ा रखा है भाई, उसके बाद भी आप लोग गड़बड़ कर रहे हैं, है ना। नो, देखिए Kishanganj, Kishanganj is the correct answer, ठीक। चलिए अगला, अगले क्वेश्चन पर आइए। किसने कहा जब तक यह तीसरी शक्ति अथवा इंग्लैंड यहां है हमारे सांप्रदायिक मतभेद परेशान करते रहेंगे? किसने कहा सर ये बताएं? राजेंद्र प्रसाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद, जवाहरलाल नेहरू, विनायक दामोदर सावरकर। हम्म, जीपीएस कहे सर लालू सबसे कम पढ़े लिखे हैं। अच्छा चलिए ओके, इस क्वेश्चन का आंसर करिए। आईपीएस बॉय कहे सर निशा चौधरी आप बिहारी हो? सारे के सारे भैया बिहारी भी हैं, और अगला, अगला जब पूछोगे ना तुम तो अगला सारे के सारे यूपी वाले बन जाएंगे। तुम्हें कौन से राज्य का चाहिए वही ये बन जाएंगे सारे लोग। बताओ <laughs> आंसर करो आईपीएस बॉय। नाम में तुम्हारे इतना बढ़िया लगा हुआ आईपीएस बॉय, और काम में चिन्नी वाली हरकतें करोगे हैं? बताइए। आयुषी यादव जी ओके, स्मिता जी, प्रशांत, मुकुल, हर्षिता, इशिता और सभी लोग ट्राई टू आंसर। पीयूष साहब, जीपीएस, किसी का अभी तक करेक्ट आंसर नहीं आ रहा है, ध्यान रखिए। और कोई बताओ सभी लोग भाई। नदीम, यस, हाँ बिल्कुल शिवानी जी, करेक्ट आंसर इसका क्या है बच्चे आप सबको बता दें, ऑप्शन नंबर ई, उपरोक्त में से कोई सा नहीं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आइए, देखें अगला तो कहीं गड़बड़ नहीं किया है कुछ। 1934 में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया था बताएंगे? 1934 में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया था? सरदार नेहरू जी और विनोबा भावे, है ना, जवाहरलाल नेहरू और जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण, जेपी नारायण और, आ, आचार्य मोहनदेव, ठीक है। बताएंगे बच्चों, ट्राई टू आंसर। आप इसका आंसर खुद भी लिखकर भी कर सकते हैं। आप सबको पता है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी आपको पढ़ा रखा है बच्चों, है ना। बताएं, ट्राई टू आंसर। बिल्कुल निशा सही है, अनुज सही है, ठीक है, अनन्या ओके, तो बिल्कुल बिल्कुल भाई करेक्ट आंसर क्या है? और सभी लोगों का आंसर आना चाहिए, ये क्वेश्चन सिंपल है। जयप्रकाश नारायण एंड आचार्य, है ना, बिल्कुल A N D, A N D और, अ, ठीक है, तो इस हिसाब से देखें तो option number C is the correct answer, ठीक है। चलिए अगला, 1885 में एक ही क्वेश्चन को आज क्या करा है इन्होंने। चलिए वेट करना बच्चे जरा। जर्मनी के समर्थन में काबुल में राजा महेंद्र प्रताप सिंह के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन हुआ था, बताएं किसके दौरान बच्चों? हम्म बताइए, ट्राई टू आंसर। चलिए आंसर की ओर बढ़ा जाए। देखिए करेक्ट आंसर क्या है। ओके रूही त्यागी, अनन्या, हम्म देखिए इसका करेक्ट आंसर जो आपको ध्यान रखना है बच्चे क्या है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। सभी लोग कह रहे हैं द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, सर करेक्ट आंसर है नन ऑफ the above, क्योंकि ये द्वितीय विश्व युद्ध नहीं था ना बच्चे, है ना। क्या कहो कि आपको लगा कि ये टाइपिंग की प्रॉब्लम हो गई क्या? नहीं, ध्यान रखिएगा ये आपका प्रथम विश्व युद्ध के दौरान था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान था, तो इसलिए यहां पर ऑप्शन क्या चला जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तेलभागा आंदोलन जो है 1946 में बंगाल में आरंभ हुआ था, किसके नेतृत्व में बच्चे बताएं, बताइए, ट्राई टू आंसर। हम्म निशा है जी सर, यही लगा था कि सेकंड की जगह फर्स्ट लिख दिया होगा आज उन्होंने। मुझे पक्का लग रहा है आज जो करे होंगे ना वो सोते सोते ऐसे ऐसे आंख करते करते लिखे होंगे, समझ नहीं आ रहा होगा उनको कि लिखा रहे। चलो इट्स ओके। चलिए बच्चे बताइए, ध्यान रखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है भाई। नितिन बिल्कुल सही है, गुड। और देखिए सर एक बात याद रखिएगा, क्वेश्चन जब भी छपे ना, आप सब एक पॉइंट को ध्यान रखिए, जब भी क्वेश्चन छपे तो जो दिख रहा है उसके बेसिस पर आंसर किया करिए, ठीक है। अपना लॉजिक ये मत लगाइएगा हो सकता है टाइपिंग की प्रॉब्लम हो सकता है ये, नो, जो दिख रहा है उसके, यदि ऑप्शन ई सब में प्रॉब्लम आ रही है, ऑप्शन ई लग रहा है आपको, सब में ऑप्शन ई लगाइए, ठीक है, बस ये करना है। चलिए आंसर पर देखा जाए, नितिन गुप्ता बहुत बढ़िया भाई, ध्यान रखिए भाई तेलभागा आंदोलन जो 1946 का था नदीम, ये किसके इसमें हुआ था? दुर्गेश चौरसिया बिल्कुल सही, किसान सभा के नेतृत्व में किया गया था बच्चे, या, यानी option number B is correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन पर, in which session home rule supporter है ना succeeded in their political power, बताएं होम रूल सपोर्टर बताइए।
चलिए कुछ क्वेश्चन डायरेक्ट ही पूछ लिया जाएगा अभी, वन लाइनर टाइप है ना, काहे को इतनी टेंशन लेना है। चलिए करेक्ट आंसर है इसका क्या भाई, लखनऊ सेशन ऑफ कांग्रेस, बिल्कुल सही है। लखनऊ सेशन, सेशन में इन लोगों ने अपने आप को, ठीक है, पॉलिटिकल पावर जो है इनकी गेन किया था। अब दो चार क्वेश्चन पहले यहां पर बताइए, फिर अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। क्या पता फिर अगले में कुछ टाइपिंग की प्रॉब्लम कर दी हो, इससे बढ़िया कि हम पहले दो चार क्वेश्चन ही आप लोगों से पूछ लें। ये बताओ, अठारह सौ छियानवे का सेशन कहां हुआ था? जल्दी से जल्दी से बताइएगा कमेंट सेक्शन में, दो चार पॉइंट, और ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ छियानवे में कहां हुआ था? अठारह सौ तिरानवे में कांग्रेस का सेशन कहां हुआ था? ये सब इंपॉर्टेंट सेशन है बच्चों जो आपको बताया जा रहा है, ठीक है। ओके, दो क्वेश्चन का फटाफट से आंसर करिएगा। और तीसरा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि गांधी जी ने, गांधी जी ने पहला जो कांग्रेस का सेशन पार्टिसिपेट किया था, फर्स्ट कांग्रेस सेशन जो पार्टिसिपेट किया था वो कौन सा था? गांधी जी ने पहला जो कांग्रेस का सेशन पार्टिसिपेट किया था वो कौन सा था? ठीक है, चलिए क्वेश्चन की जगह वन लाइनर को लाइक शेयर करते रहिए यार, लाइक शेयर तो होते रहना चाहिए। चलिए अठारह सौ छियानवे वाला कोलकाता से ही बताएं, अठारह सौ तिरानवे वाला कहां था ये बताएं, है ना, अठारह सौ तिरानवे वाला कहां था ये बताएं, ठीक है। चलिए ओके, और साथ साथ आपको बताएं गांधी जी ने पहला अपना जो सेशन था कांग्रेस का वो कौन से वर्ष में, ठीक है, वो कौन से वर्ष में इन्होंने ज्वाइन किया था, ठीक है, प्रेसिडेंट नहीं बच्चे, कौन से सेशन में, हाँ ठीक है, ठीक है, ओके। अच्छा अगला है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, अगला क्वेश्चन है सर बटलर कमीशन, बताओ बटलर कमीशन कब एस्टेब्लिश किया गया था? बटलर कमीशन कब एस्टेब्लिश किया गया था बताएंगे जल्दी जल्दी से। वो सभी का सही है, आ, आपका कोलकाता, ठीक है। इसके बाद आपने जो दूसरा बताया है कराची वा, लाहौर वाला, और तीसरा इधर आपने बताया है गांधी जी वाला उन्नीस सौ एक, ठीक है। अब ये बताइए बटलर कमीशन कब बनाया गया था बच्चों, ठीक है, बटलर कमीशन कब बनाया गया था? इसके बाद सर आपके सामने एक और क्वेश्चन, वो क्वेश्चन क्या है आपको बताना है, गदर जो आपका मैगजीन था, गदर न्यूज़पेपर, वो कौन सी भाषा में शुरू किया गया था, ठीक है, वो कौन सी भाषा में शुरू किया गया था, ठीक बताएंगे। चलिए बटलर कमीशन उन्नीस सौ सत्ताईस है, ठीक है। अब इसका बता दो भाई, गदर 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 कौन से न्यूज़पेपर, कौन सी भाषा में शुरू किया गया था, बताएंगे जल्दी जल्दी से बताइएगा। एक और क्वेश्चन है सर छोटा सा आप लोगों के लिए कि क्विट इंडिया को लीडरलेस मूवमेंट क्यों कहते हैं, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, लीडरलेस मूवमेंट, ठीक है, लीडरलेस मूवमेंट क्यों कहते हैं, ठीक है, क्विट इंडिया को लीडरलेस मूवमेंट क्यों कहते हैं ये भी आपको बताना है, ठीक है। ओके, उर्दू में था, उर्दू में था, ठीक है। क्विट इंडिया को लीडरलेस मूवमेंट क्यों कहते हैं बच्चों, ये आपको बताना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपको बताना है भाई कि जो भारत का पहला न्यूज़पेपर था, भारत का पहला न्यूज़पेपर जो था वो आ, कौन सा था, भारत का फर्स्ट न्यूज़पेपर आपको बताना है बच्चे। इसके बाद पहली भारत की, पहली भारत की हिंदी में प्रकाशित होने वाली जो पत्रिका थी, यानी हिंदी में प्रकाशित होने वाला न्यूज़पेपर वो कौन सा था। तो दो क्वेश्चन है, पहला न्यूज़पेपर कौन सा था और पहला हिंदी में प्रकाशित होने वाला न्यूज़पेपर कौन सा था। हम्म, ठीक है, ठीक है, सभी को जेल में डाल दिया था इसलिए इसको कहा था लीडरलेस मूवमेंट। बहुत बढ़िया, बताइए अगला। कृष्णा जी कहे, ठीक है, ओके, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को आप लोगों को बताना है। और आइए जरा अगले क्वेश्चन पर ले चलें आप लोगों को। बहुत सारा क्वेश्चन हो गया यार, जितना क्वेश्चन, ये क्या था, करा क्या है भाई, चलो बताओ। स्वतंत्रता पश्चात, स्वतंत्रता पश्चात बिहार का प्रथम राज्यपाल कौन बनाए गए थे सर, बताएं। बंगाल गैजेट, ठीक है, और मार्तंड, नितिन, दोनों ही सही हैं, गुड। चलिए बताइए अगला क्वेश्चन। जयराम, जयराम, यस, जयराम दास दौलत राम, बिल्कुल सही है बच्चे, option number C, option C correct है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट है, 2011 में बिहार में कितने जिले में 10 लाख से कम, 10 लाख से ज्यादा की जनसंख्या थी, ठीक है, 10 लाख से ज्यादा की जनसंख्या थी कितने में, यदि आप बता सकें तो ट्राई करिए। आयुषी यादव, दुर्गेश चौरसिया जी, ठीक है, बिल्कुल सही है सर, तीन, तीन ध्यान रखिएगा, तीन डिस्ट्रिक्ट जो है वो 10 लाख से, ठीक है, कम की जनसंख्या वाला, कमी है भाई, उसमें कमी है, ठीक है, ज्यादा नहीं है, कमी है। बहुत गड़बड़ हुई है यार आज टाइपिंग में। Who was the writer of Indian unrest? Sir Indian unrest के राइटर कौन थे? इंडियन अनरेस्ट के राइटर कौन थे? दादा भाई नौरोजी, एनी बेसेंट, लाला लाजपत राय। चलो इस क्वेश्चन में कोई प्रिंटिंग मिस्टेक नहीं है, बताइएगा बच्चों। चलिए इसके बाद तो अभी दो तीन दिन आप लोग अच्छे से तैयारी करिएगा।
चलिए option D, option D, option D Valentine Chirol is correct answer. अगला, हु पार्टिसिपेटेड इन 1917-18 Ahmedabad Satyagraha led by the Gandhi ji? Gandhi ji ने जो 1917-18 का सत्याग्रह किया था उसमें किसने लीड किया था? Peasant class, industrial worker, people, labourer, बताएं। बिल्कुल father of Indian unrest, yes Prashant, Bal Gangadhar Tilak, yes. अब इसका बताओ, इंडस्ट्रियल वर्कर, इंडस्ट्रियल वर्कर है ना, 35% गांधी जी बढ़वा पाए थे। Khilafat committee conference was held in which requested the Gandhi ji to lead the non cooperation movement, बताएंगे कौन सा था वो, जल्दी जल्दी से बच्चों। चलिए सर, तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर आप सब जानते हैं कि इलाहाबाद सेशन हुआ था जिसमें गांधी जी को कहा गया था कि आप ही पार्टिसिपेट करिए, है ना। अगले क्वेश्चन पर, what was the aim of Eka movement of Awadh? Eka movement का क्या मेन था sir? No tax to the government, बताएंगे। बिल्कुल सही है, ठीक है। तो क्या है आपका करेक्ट आंसर सर? ईका मूवमेंट क्या है? तो आप सब जानते हैं कि sir no tax to the government, option number A. The the nature of social boycott है ना, नए देवबंद इन 1919 वाज, क्या था इसका मेन फीचर, बताइएगा, बताएं बच्चों बताएं। यस बिल्कुल बिल्कुल सही सर, जिनका भी ऑप्शन ए आ रहा है, option A is the correct answer. Next question sir, INA was brain child of whom and who founded it? किसका ब्रेन चाइल्ड था सर ये आईएनए? तो भाई बीच में लगभग 8-10 क्वेश्चन को बहुत गड़बड़ किया था आज इन्होंने, बाकी और क्वेश्चन तो फिर ठीक ठाक है। चलिए बताइए, हम्म आंसर पर आइए बच्चों और आंसर को जरा देखा जाए। Yes, Mohan Singh, Mohan Singh, Mohan Singh is correct answer. Which executive committee of Congress adopted a policy to abolish the right to land ownership? Yes, बिल्कुल सही नदीम, स्वर्णिमा, रूबिया जी, पीयूष और सभी लोग।
तो करेक्ट आंसर है सर आपका एग्जीक्यूटिव कमेटी 1937, ठीक है। इसके साथ साथ टारगेट लबसना का आपका बैच शुरू हो रहा है 11 मई से, कंप्लीट इंग्लिश मीडियम, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं सर Y260 coupon code के साथ। और देखिए सर यूपीएससी का महापैक पर भी आप जुड़ सकते हैं और इसके लिए भी आपको कोड क्या यूज करना है Y260, इवन ईएमआई के थ्रू भी आप इस पर ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है बच्चों, इससे काफ़ी सारे आपके फायदे हैं, नोटिफिकेशन सब मिलता रहता है। और साथ साथ डाउनलोड कर लेना है ऑफिशियल ऐप को, क्योंकि इससे आपके करंट अफेयर और क्विज और बहुत सारी चीज़ें आपको अवेलेबल होती हैं। सर थैंक यू के लिए आज छोटा सा एक क्वेश्चन है, आपको बताना है बिहार में जितने भी ट्राइबल मूवमेंट हुए हैं, ठीक है, कुछ फेमस जो इंपॉर्टेंट जो आपको ध्यान हो उसको कमेंट सेक्शन में आपको लिखना है, अलोंग विद ईयर, किस वर्ष हुए ये भी आपको लिखना है। Take care all of you, मिलते हैं बहुत जल्द शाम को 6 बजे मॉक टेस्ट में। धन्यवाद, टेक केयर।